साथियों नमस्कार, एक बार फिर से आप सभी का हार्दिक स्वागत है Vision Nursing Classes के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे। साथियों आज हम डिस्कस करेंगे Oncology के बारे में। जैसा कि आपने सुना होगा कि बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये यूनिट है आपकी, जिसके अंतर्गत हम कैंसर की स्टडी करते हैं। बहुत सारे ऐसे एग्जाम आते हैं जिनके अंदर इसके लिए इम्पोर्टेंट क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जैसे कि आप लोगों को पता होगा कि अभी एक टाटा कैंसर का आपके नर्सिंग में एग्जाम आता है, जिसमें कैंसर के बारे में और Oncology के बारे में बहुत ज़्यादा चीज़ें आपसे डिस्कस की जाती है। तो चलो हम इस लेक्चर की शुरुआत कर लेते हैं बिना कोई डिले किए हुए। साथियों जो Oncology वर्ड है ये दो वर्ड से मिलके बना है, एक ओनको होता है और एक लोगस होता है। ओनको का मतलब होता है ट्यूमर या कैंसर कह सकते हैं, और लोगस का मतलब होता है स्टडी, यानी कैंसर की स्टडी करना जिस ब्रांच के अंदर की जाती है that is known as oncology. यहाँ से मैं आप लोगों को डेफिनेशन इसकी बता देता हूँ कि Oncology है क्या। देखिएगा एक बार, अगर हम डेफिनेशन की बात करें तो डेफिनेशन आप बोलना, it is a branch of medical science, it is a branch of medical science, medical science that deal with the deal with the diagnosis and treatment of cancer, and treatment of cancer. ऐसी ब्रांच को आप लोग क्या बोलते हैं? Oncology. यानी Oncology के अंतर्गत आप कैंसर के बारे में स्टडी करते हैं, डायग्नोसिस करते हैं, उसका ट्रीटमेंट करते हैं, इन सब के बारे में स्टडी करते हैं, तो उस ब्रांच को आप Oncology कहते हैं। साथियों एक सबसे इम्पोर्टेंट बात यहाँ पे आती है कि इस Oncology का फादर किसको कहा जाता है, फादर ऑफ Oncology. ये क्वेश्चन बहुत बार आप लोगों से पूछा जाता है, तो आप लोग एक नाम सुने होंगे, that is BJ Kennedy. BJ और Kennedy, K E N double E, Kennedy, that is known as father of oncology. ये क्वेश्चन आपको पहला क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट याद रहेगा। सेकंड चीज अगर देखें तो कौन सा कैंसर डे कब मनाया जाता है, ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ लिया जाता है, कैंसर डे, क्योंकि कैंसर की स्टडी आप कर रहे हैं तो इन जनरल चीज़ों के बारे में आप लोगों को पता होना चाहिए। कैंसर डे एवरी फोर्थ फरवरी को मनाया जाता है, इस चीज़ को भी आप ध्यान रखें। ये दो क्वेश्चन आपके इंपॉर्टेंट हो गए यहाँ से इंट्रोडक्शन के बारे में अगर हम बात करें तो। अभी हमारा जो फर्स्ट पार्ट चल रहा है that is introduction. हम कैंसर के बारे में इंट्रोडक्शन पढ़ रहे हैं, Oncology का इंट्रोडक्शन आपका स्टार्ट किया है मैंने कि Oncology होता क्या है। इस इंट्रोडक्शन के अंदर आप लोगों ने पहला डेफिनेशन पढ़ा, दूसरा आपने फादर ऑफ Oncology पढ़ा और तीसरा आपने कैंसर डे के बारे में पढ़ा। ये तीन क्वेश्चन आपके क्लियर हो गए हैं। इसके बाद आता है कि आप लोग इसको ट्यूमर को या फिर दूसरे वर्ड से एक वर्ड होता है जिसका नाम है नियोप्लाज्म, आप लोग कह सकते हैं नियोप्लाज्म, नियोप्लाज्म या मैं कहूँ ट्यूमर, कुछ टर्मिनोलॉजिकल पार्ट हैं ये। ट्यूमर, नियोप्लाज्म किसको कहेंगे, ट्यूमर किसको कहेंगे, न्यू ग्रोथ किसको कहेंगे, इन वर्ड को समझना आप लोगों को ज़रूरी है। तो वन बाय वन हम कुछ टर्मिनोलॉजी भी आएगी उसके बारे में भी डिस्कस करते रहेंगे इस इंट्रोडक्शन यूनिट के अंदर ही। नियोप्लाज्म या आपको ट्यूमर कहे या न्यू ग्रोथ कहे तो ये दो चीज़ों से मिलके बना है। नियोप्लाज्म बोले तो नियो प्लस प्लाज्म, तो नियो का मतलब तो होता है न्यू और प्लाज्म का मतलब होता है ग्रोथ, यानी किसी सेल्स की न्यू ग्रोथ हो जाना। ये सेल्स थी, इस सेल के फुल डेवलपमेंट के बाद, फुली डेवलपमेंट के बाद इसके अंदर और न्यू ग्रोथ होने लग गई, तो इसको आप लोग नियोप्लाज्म कह सकते हैं, ट्यूमर कह सकते हैं या न्यू ग्रोथ कह सकते हैं। ये भी एक प्रकार से आपके ट्यूमर कहलाती है। तो आप लोगों ने बोला लेकिन जो ये आपकी ग्रोथ हुई है, न्यू ग्रोथ हुई है, ये कैसी होगी? ये अनकंट्रोल होगी, एबनॉर्मल होगी, अनकोऑर्डिनेटेड होगी। तो ऐसी ग्रोथ को आप लोग ट्यूमर बोल सकते हैं, नियोप्लाज्म बोल सकते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट है ये परिभाषा, आप लोगों से पूछी जाती है। अगर नियोप्लाज्म की डेफिनेशन देखें तो आप लोग यहाँ से बोलना नियोप्लाज्म या ट्यूमर की definition, the tumour is defined as, the tumour is defined as, इसको डिफाइन करते हैं defined as abnormal mass, abnormal mass of the tissue, of tissue, abnormal mass of tissue and growth, and growth that is formed as a result of, as a result of abnormal, abnormal, excessive, excessive and uncontrolled, uncontrolled। यानी किसी भी तीन चीज़ें आप लोग देखें, किसी भी टिश्यू के बारे में, किसी भी टिश्यू का सेल का एबनॉर्मली, एक्सेसिव और अनकंट्रोल अगर ग्रोथ देखने को मिलती है तो उसको नियोप्लाज्म या ट्यूमर के नाम से जाना जाता है। ये चीज़ भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी। नेक्स्ट अब हम आगे पढ़ते हैं, जो ये नियोप्लाज्म है या ट्यूमर है, इस ट्यूमर के टाइप्स के बारे में अगर डिस्कस करें तो इसके टाइप्स ऑफ ट्यूमर में आपको बोलूं तो दो प्रकार के ट्यूमर देखने को मिलती हैं। एक होती है बिनाइन ट्यूमर और एक होती है मैलिग्नेंट ट्यूमर। साथियों, यहाँ से बहुत ज़्यादा आपके कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ट्यूमर की मैंने डेफिनेशन बताई, ये ट्यूमर नेचर के आधार पे दो प्रकार की हो, हो सकती हैं, अलग-अलग नेचर की पाई जाती हैं। प्रकृति के आधार पे, स्वभाव के आधार पे, फीचर्स के आधार पे ट्यूमर दो प्रकार की हो सकती हैं। पहला मैं आप लोगों से बात कर रहा हूँ यहाँ पे, अगर आप देखें तो एक होती है बिनाइन ट्यूमर, बिनाइन ट्यूमर, और दूसरी होती है साथियों, दूसरी साइड आप लोग बोल सकते हैं मैलिग्नेंट ट्यूमर। क्या डिफरेंस होता है इनके अंदर, एक बार आप लोग सुन लें, फिर मैं आपको वन बाई वन इनके डिफरेंस भी बता देता हूँ। देखो, जो बिनाइन ट्यूमर है ये ट्यूमर फैलते नहीं है, ये जहाँ पे इनका ओरिजिन होता है उसी साइड के ऊपर रहती हैं। ऐसे ट्यूमर्स को बिनाइन ट्यूमर के नाम से जाना जाता है। वो ट्यूमर जो एक जगह से दूसरी जगह पे बॉडी में फैल जाती हैं, ऐसे ट्यूमर्स को मैलिग्नेंट ट्यूमर के नाम से जाना जाता है। यानी इनके अंदर स्प्रेडिंग नहीं पाई जाती है, इनके अंदर स्प्रेडिंग पाई जाती है। तो बिनाइन और मैलिग्नेंट का फर्क आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब ये फैलती क्यों नहीं है, बिनाइन ट्यूमर क्यों नहीं फैलती है? क्योंकि इनके चारों ओर एक कैप्सूल की लेयर पाई जाती है, एक स्ट्रक्चर पाई जाती है, जो कैप्सूल स्ट्रक्चर होने की वजह से ये इनका जो जेनेटिक मटेरियल है वो बाहर इन्वेड नहीं कर पाता है। लेकिन मैलिग्नेंट ट्यूमर के अंदर जो कैप्सूल है वो एब्सेंट होता है, जिसकी वजह से इन्वेजन देखने को मिलता है और जिसकी वजह से मेटास्टेसिस देखने को मिलता है, इसलिए ये एक जगह से दूसरी जगह पे फैल जाती है। यानी तीसरे फीचर की अगर मैं बात करूं तो मैं बिनाइन ट्यूमर में मेटास्टेसिस नहीं पाया जाता है, मैलिग्नेंट ट्यूमर में मेटास्टेसिस फीचर पाया जाता है। मेटास्टेसिस क्या होता है थोड़ी देर के बाद मैं आप लोगों से डिस्कस करूंगा। वैसे आप लोग अभी इतना जाने कि मेटास्टेसिस का मतलब होता है ऐसा प्रोसेस जिसके द्वारा ट्यूमर या कैंसर एक जगह से दूसरे जगह पे बॉडी में फैल जाती है, स्प्रेड हो जाती है, उस प्रोसेस को मेटास्टेसिस कहते हैं। अलग-अलग रास्तों से ये जाती हैं, ये सारे रास्ते वे मेटास्टेसिस कहलाते हैं। जैसे आपने सुना होगा ब्लड के द्वारा चली जाती हैं, लिम्फ के द्वारा चली जाती हैं, लोकल इन्वेजन के द्वारा चली जाती हैं। आगे हम इनके बारे में डिस्कस करेंगे। मैं बिनाइन ट्यूमर की यहाँ पे परिभाषा आप लोगों को बता देता हूँ कि बिनाइन ट्यूमर किसको कहेंगे। तो आप लोग बोलेंगे these tumour, these tumour, these tumour, आप बोलेंगे not spread to, not spread, not spread to another organ और सेल, अनदर ऑर्गन और सेल।
उसके बाद कहेंगे the tumour have no ability, the tumour have no ability, no ability of invasion. इसके अंदर इन्वेजन की एबिलिटी नहीं पाई जाती है। लेकिन यहीं पे जो मैलिग्नेंट ट्यूमर है ये क्या कहेंगे, these type of tumour, these type of tumour are spread, are spread from one to another organ, another organ of body, इसलिए इनको हम मैलिग्नेंट ट्यूमर के नाम से जानते हैं। इसके अलावा जो बिनाइन ट्यूमर हैं ये कैसी होती हैं, इनके अंदर कैप्सुलेटेड होती हैं, these are capsulated, capsulated. लेकिन ये आपकी क्या होती हैं, नॉन कैप्सुलेटेड होती है, इनके अंदर कैप्सूल नहीं पाया जाता है और कैप्सूल नहीं पाया जाता इसीलिए ये स्प्रेड नहीं होती हैं और ये स्प्रेड हो जाती है। ये चीज़ भी आप याद रखेंगे। अगर आपसे कोई पूछेगा कि बिनाइन ट्यूमर स्प्रेड क्यों नहीं होती है तो आप कहेंगे कि उनके चारों ओर कैप्सूल पाया जाता है। यानी देखो ये एक ट्यूमर है, मान लीजिए ये एक ट्यूमर है, इस ट्यूमर के चारों ओर यहाँ पे क्या पाया जाता है, एक कैप्सूल पाया जाता है। इस ट्यूमर के चारों ओर एक क्या पाया जाता है, कैप्सूल पाया जाता है। अब ये कैप्सूल इस ट्यूमर का जेनेटिक मटेरियल है, इस जेनेटिक मटेरियल को बाहर नहीं निकलने देगा तो ये दूसरी जगह पे फैलेंगी भी नहीं। लेकिन यहाँ पे कैप्सूल नहीं पाया जाता है, नॉन कैप्सुलेटेड है। ये वर्ड आप लोगों को याद रहेगा। अब अगले फीचर के ऊपर चलता हूँ। जो बिनाइन ट्यूमर है जब स्प्रेड नहीं होती हैं तो ये लेस हार्मफुल होती है, लेस हार्मफुल होती हैं, ज़्यादा घातक नहीं होती हैं। लेकिन वहीं आपसे पूछा जाए तो ये मोर हार्मफुल होती है, मोर हार्मफुल होती है, ज़्यादा घातक होती हैं मैलिग्नेंट ट्यूमर। इसके अलावा कहेंगे जब ज़्यादा घातक नहीं होती हैं तो इनका प्रोग्नोसिस गुड होगा, गुड प्रोग्नोसिस होगा। प्रोग्नोसिस का मतलब होता है इनकी रिकवरी रेट अच्छी होगी, पेशेंट के सही होने के चांस ज़्यादा रहेंगे बिनाइन ट्यूमर के। लेकिन यहाँ पे पुअर प्रोग्नोसिस देखने को मिलता है, पुअर प्रोग्नोसिस। इसके बाद आप लोग देखें जो आपके बिनाइन ट्यूमर है इनके अंदर और भी फीचर आपको देखने को मिलेंगे जिनके आधार पे आप कह सकते हैं कि इनके अंदर पोलीक्लोनलिटी पाई जाती है। आप लोगों ने एक वर्ड देखा होगा, ये भी आप लोगों से पूछ लिया जाता है, पोलीक्लोनलिटी।
पॉलीक्लोनैलिटी का मतलब होता है कि सेम एक से ज़्यादा जो सेल्स हैं, मान लीजिए ये सेल्स हैं, ये सेम अपने जैसे ही क्लोन तैयार कर रही हैं, इसको बोलते हैं पॉलीक्लोनैलिटी। तो ऐसे ट्यूमर जिसके अंदर सेम साइज की ज़्यादा सेल्स पाई जाती हैं क्लोन टाइप की, तो इसको कहते हैं पोलोक्लोनैलिटी। लेकिन यहाँ पे आपको क्या देखने को मिलती है, मोनोक्लोनैलिटी देखने को मिलती है मैलिग्नेंट कैंसर के अंदर। इस प्रकार से नेक्स्ट आप लोग बोल सकते हैं बिनाइन ट्यूमर की जो ग्रोथ होती है वो स्लो ग्रोथ देखने को मिलती है, जबकि मैलिग्नेंट ट्यूमर के अंदर फास्ट और रैपिड ग्रोथ देखने को मिलती है। बच्चों क्या देखने को मिलती है, फास्ट और रैपिड ग्रोथ देखने को मिलती है। इसके बाद बिनाइन ट्यूमर को एक बार सर्जरी करने के बाद रीअक्यूरेंस नहीं होता है, यानी मैं कहूँगा रीओक्यूरेंस एब्सेंट होता है। लेकिन आप लोगों ने देखा होगा मैलिग्नेंट ट्यूमर को एक बार सर्जरी के बाद भी दोबारा से रीजनरेशन हो जाता है, यानी इनके अंदर रीअक्यूरेंस, रीओक्यूरेंस, रीओक्यूरेंस का मतलब होता है दोबारा होने की स्थिति प्रेजेंट रहती है। एक बार आपने सर्जरी कर दिया उसके बाद भी ये दोबारा से स्प्रेड हो सकती है, दोबारा से इनका रीजनरेशन हो सकता है। तो आप लोग इस तरह से आपके क्वेश्चन बहुत ज़्यादा एग्जाम में आते हैं कि बिनाइन ट्यूमर और मैलिग्नेंट ट्यूमर के अंदर क्या डिफरेंस होता है। इनसे अनलिमिटेड टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं जिनकी मैंने वन बाय वन आप लोगों से डिस्कस कर लिया है। इसके बाद अब मैं आपसे बच्चों डिस्कस कर रहा हूँ कैंसर। एक चीज़ आपने सुनी होगी, देखो कैंसर और ट्यूमर के अंदर डिफरेंस होता है। कैंसर क्या होता है और ट्यूमर क्या होता है, इन दोनों में डिफरेंस समझ लें। अभी तक मैंने आप लोगों को ट्यूमर बताया है, सभी ट्यूमर कैंसर नहीं होते हैं, ये आप लोग ध्यान रखें। ट्यूमर का मतलब होता है अनकंट्रोल एबनॉर्मल ग्रोथ हो जाना बॉडी के किसी सेल और टिश्यू का, वो ट्यूमर कहलाता है, वो नियोप्लाज्म कहलाता है। अभी हमने डेफिनेशन पढ़ी थी, लेकिन कैंसर कुछ अलग है। कैंसर का मतलब क्या होता है? कैंसर का मतलब होता है कि आप लोगों ने देखा होगा जो कैंसर है इसको सीए से रिप्रेजेंट किया जाता है। सीए का मतलब होता है फैलने वाली, मेटास्टेसिस वाली कैंसर होना। तो एक वर्ड आप लोग देख लें, जो ये कैंसर वर्ड था ये एक ग्रीक वर्ड से लिया गया है। कैंसर वर्ड कहाँ से लिया गया है? एक ग्रीक वर्ड से लिया गया है। और उस ग्रीक वर्ड का नाम होता है, उस ग्रीक वर्ड का नाम होता है आपका क्रेब्स। कैंसर की उत्पत्ति कहाँ से हुई? ग्रीक वर्ड से हुई। और उस ग्रीक वर्ड का नाम क्या है बच्चों? तो आप कहेंगे क्रेब्स। इस क्रेब्स नाम से इसकी उत्पत्ति हुई है और इसका मीनिंग होता है, इसका मीन्स होता है, क्रेब्स का मीनिंग आप लोग अगर देखें तो क्रेब्स का मीनिंग क्या होता है? क्रेब्स का मतलब आप जाने, means move fast, means move fast.
in all direction, in all direction. यानी वो सेल, वो कैंसर सेल, वो ट्यूमर जो मूव करती है बहुत फास्टली ऑल डायरेक्शन में। ये माने आप सपोज करो ये कोई कैंसर है, ये कोई कैंसर सेल है, ये सभी डायरेक्शन के अंदर बहुत तेजी से मूव कर रही है, मूव फास्ट कर रही है ऑल डायरेक्शन में, इसको आप लोग बोलते हैं क्रैब्स और इसको आप लोग बोलते हैं कैंसर। तो ये परिभाषा भी आप लोगों को समझ में आ गई होगी कि कैंसर का मतलब होता है, ग्रीक वर्ड से लिया गया है जिसका नाम क्रैब्स, क्रैब्स है, और इस क्रैब्स का मतलब होता है कोई भी सेल्स अगर ऑल डायरेक्शन में बहुत मूव करती है, फास्ट तेजी से ग्रोथ करती है, तो उसको कैंसर आप लोग कहते हैं। जो वर्ड कैंसर है, मैंने पहले भी बताया था कि जो वर्ड कैंसर है इसको किससे डिनोट किया जाता है, can, word cancer was denoted by, denoted by C A, इसको सी ए से रिप्रेजेंट किया जाता है। और सी ए का मतलब आप लोगों, आप लोग ये समझे, C A is used and it used for malignant cancer, used for malignant cancer. तो आप लोग मेरी बात समझ गए होंगे कि सी ए को ही क्या बोलते हैं आप, मैलिग्नेंट कैंसर। यानी जहां भी सी ए लगेगा इसका मतलब उसमें मैलिग्नेंसी प्रेजेंट है, वो एक जगह से दूसरी जगह पे फैलने वाला कैंसर है। तो ट्यूमर जरूरी नहीं है कि बॉडी के अंदर दूसरी जगह पे भी फैले, लेकिन कैंसर अगर हो गया तो एक से दूसरी जगह पे फैल सकता है। यानी कैंसर को हम सीए से रिप्रेजेंट करते हैं। अब आप लोगों ने एग्जाम्पल सुने होंगे बच्चों, यहाँ से देखें एक वर्ड होता है सीए स्टोमक, तो आप लोग क्या समझेंगे, malignant cancer of stomach, malignant cancer of stomach, ये आप लोग समझेंगे। तो ऐसे ही है CA of ovary, malignant cancer of ovary, CA lungs, malignant cancer of lungs. यानी सीए वर्ड लगने का मतलब होता है कि मैलिग्नेंस, सीए किसको डिनोट करता है, मैलिग्नेंसी को डिनोट करता है। तो आप लोगों को अब समझ में ये बात आ गई होगी, CA prostate, CA breast, CA stomach, कुछ भी आप लोग लिख दें, इसका मतलब होता है malignant cancer of the stomach, malignant cancer of the आप कह सकते हैं ब्रेस्ट, इस तरह से malignant cancer of the lungs, ये आपके एग्जाम्पल हो गए। अब एक नोट लगा के आप लोगों को एक बात बता रहा हूं मैं कि इस कैंसर के इस स्टडी के आधार पे, इस इंट्रोडक्शन के आधार पे हमें ये पता लगा कि जो ऑल टाइप ऑफ ट्यूमर्स हैं, all type of tumours are not cancer but all cancer are tumour. सभी ट्यूमर कैंसर नहीं होती हैं, लेकिन सभी कैंसर ट्यूमर हो सकती हैं, जैसा कि आप लोगों को समझ में आ गया होगा। क्योंकि ट्यूमर कभी भी जरूरी नहीं है कि वो फैलें, एक जगह से दूसरी जगह पे फैलें, लेकिन कैंसर अगर हो गया तो ट्यूमर भी होगा और वो एक जगह से दूसरी जगह पे फैलेगा भी। इसलिए आप लोगों को एक वर्ड लिखा जाता है कि all tumours, all tumours are not cancer, not cancer but all cancer, but all cancer are tumour. आगे बढ़ते हैं इसके बाद। अब मैं टर्मिनोलॉजी के ऊपर आ जाता हूँ। कुछ टर्म्स हैं जहाँ से क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं। मैं एक पेन चेंज कर लेता हूँ बच्चों आप लोगों का। टर्मिनोलॉजी, टर्मिनोलॉजी यानी मेडिकल के अंदर कुछ वन वर्ड टाइप के होते हैं, कुछ टर्म्स होती हैं, उनका मतलब क्या होता है। तो कैंसर में कौन सी टर्मिनोलॉजी यूज की जाती है, उनसे आप लोग क्या समझेंगे। मैं एक बार वन बाय वन करके इनके बारे में डिस्कस कर लेता हूँ। आप लोगों ने सुना होगा एक हाइपरप्लेजिया, एक क्या होता है हाइपरप्लेजिया। इस हाइपरप्लेजिया का मतलब क्या होता है, हाइपर का मतलब जाता और प्लेजिया का मतलब नंबर ऑफ सेल्स। यानी अगर किसी, किसी सेल्स के पास, किसी ऑर्गन के पास नंबर ऑफ सेल्स अगर इंक्रीज हो जाए तो ऐसी कंडीशन आप क्या कहेंगे, हाइपरप्लेजिया। तो हाइपरप्लेजिया भी कैंसर हो सकता है। एक चीज सुने, कैंसर के अंदर किसी पर्टिकुलर सेल का साइज बहुत ज़्यादा इंक्रीज हो सकता है या किसी पर्टिकुलर ऑर्गन के अंदर सेल्स के नंबर बहुत ज़्यादा हो सकते हैं, दोनों ही कंडीशन में कैंसर हो सकता है, इस बात को ध्यान रखें। तो हाइपरप्लेजिया का मतलब होता है increase the, increase the number of, number of cells. अगर किसी ऑर्गन में नंबर ऑफ सेल्स बढ़ती हैं तो उसको आप कहेंगे hyperplasia. Number of cells in normal arrangement, और उनका अरेंजमेंट भी कैसा होगा, नॉर्मल अरेंजमेंट होगा। ये वर्ड आपको समझ में आ गया होगा, that is hyperplasia. जो हाइपरप्लेजिया होता है इसके अंदर आप लोग इस तरह से समझें इस हाइपरप्लेजिया को। मान लीजिए ये कैंसर है, देखो ये कैंसर सेल है, ये सारी कैंसर सेल इस तरह से ग्रोथ कर रही हैं और ग्रोथ करके इनकी क्या बढ़ रही है, नंबर ऑफ सेल्स बढ़ रही हैं। एक ऑर्गन था, इस ऑर्गन के अंदर, इस ऑर्गन के अंदर ये सारी सेल्स प्रेजेंट थी, लेकिन ये सेल्स क्या हो रही हैं, नंबर में बढ़ रही हैं। यानी नंबर में अगर ये सेल्स बढ़ रही हैं तो इनको आप लोग क्या कहेंगे, हाइपरप्लेजिया कहेंगे। इस कंडीशन को ये आप लोग क्या बोल रहे हैं, हाइपरप्लेजिया। सभी का नॉर्मल अरेंजमेंट ही हो रहा है, that means hyperplasia. इसके बाद इनके अंदर भी पॉलीक्लोनैलिटी पाई जाती है। पॉलीक्लोनैलिटी ये फीचर आपने देखा था मैलिग्नेंट कैंसर में नहीं था लेकिन बिनाइन कैंसर में था। उसके बाद हाइपरप्लेजिया में भी पॉलीक्लोनैलिटी देखती है, देखी जाती है, अपने समान, अ, सेम सेल्स बना लेती है। इसके बाद ये फीचर बिनाइन ट्यूमर में पाया जाता है। किस में पाया जाता है, बिनाइन ट्यूमर के अंदर ये फीचर पाया जाता है। साथियों आपने एक वर्ड सुना होगा, एग्जाम्पल अगर मैं आपको दूं, बीपीएच, बीपीएच आपने देखा होगा, बिनाइन प्रोस्टेटिक हाइपरप्लेजिया। तो इस हाइपरप्लेजिया, एच का मतलब है हाइपरप्लेजिया, यानी बिनाइन ट्यूमर के अंदर जो बीपीएच है, benign prostatic hyperplasia, prostate cancer के अं-, प्रोस्टेट के अंदर जो सेल्स हैं वो नंबर में बहुत ज़्यादा बढ़ जाती हैं, उसको बीपीएच बोलते हैं, और ये बिनाइन ट्यूमर का एक टाइप माना जाता है। तो आप लोगों को ये समझ में आ गया होगा I think कि हाइपरप्लेजिया के अंदर ये सारे फीचर होते हैं। इसके बाद आप कह सकते हैं हाइपरप्लेजिया के अंदर जो नंबर ऑफ सेल्स बढ़ रही है, ये किसी स्टिमुलस को बार बार मिलने के कारण हाइपरप्लेजिया हो रहा है। अगर उस स्टिमुलस को ही हम हटा दें, रिमूव कर दें, तो ये हाइपरप्लेजिया भी रुक जाएगा। यानी अगर स्टिमुलस को रिमूव कर दिया तो नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज होना भी बंद हो जाएंगे। तो आप कह सकते हैं यहाँ पे हाइपरप्लेजिया के अंदर growth, growth stop after removal of, after removal of stimulus. अगर आपने स्टिमुलस को निकाल दिया तो ग्रोथ भी क्या हो जाएगी, रुक जाएगी। इसके बाद कह सकते हैं हाइपरप्लेजिया के अंदर कंट्रोल्ड ग्रोथ देखने को मिलती है। कैसे ग्रोथ देखने को मिलती है बच्चों? कंट्रोल टाइप की ग्रोथ देखने को मिलती है। मैंने एक वर्ड लिया था हाइपरप्लेजिया, टर्मिनोलॉजी में हाइपरप्लेजिया, जिसका मतलब होता है नंबर ऑफ सेल इंक्रीज होना, और नंबर ऑफ सेल्स इंक्रीज होंगी तो पॉलीक्लोनलिटी देखने को मिलेगी, और ऐसा बिनाइन ट्यूमर में देखने को मिलता है। एग्जाम्पल दिया था, इसके अंदर स्टिमुलस को निकाल देंगे तो आप लोगों की ग्रोथ भी स्टॉप हो जाएगी, नंबर ऑफ सेल्स का बढ़ना बंद हो जाएगा, कंट्रोल टाइप की ग्रोथ देखने को मिलती है। इसके बाद नेक्स्ट जो टर्म है उसको मैं आप लोगों से डिस्कस कर रहा हूं, जिसका नाम है नियोप्लेजिया। सेकंड जो टर्म के बारे में डिस्कस कर रहा हूं that is neoplasia. बच्चों यहाँ पे आप देख सकते हो नियोप्लेजिया, मेटा, मेटा हाइपरप्लेजिया देख लिया, नियोप्लेजिया। इस नियोप्लेजिया का मतलब क्या होता है तो आप लोग देखें, increase number of cells, increase number of cells, increase number of abnormal cell बोल दें आप, number of abnormal cell in abnormal arrangement, in abnormal arrangement. यानी हाइपरप्लेजिया के अंदर नंबर ऑफ सेल्स थी वो नॉर्मल अरेंजमेंट में बढ़ी थी, लेकिन नियोप्लेजिया के अंदर नंबर ऑफ सेल्स है वो क्या बढ़ रही हैं, एबनॉर्मल नंबर ऑफ सेल्स हो रही हैं और एबनॉर्मल ही अरेंजमेंट देखने को मिल रहे हैं। ठीक है, इनके बीच में इस तरह से फिर यानी एबनॉर्मलिटी आपको बीच बीच में देखने को मिलती है। तो एबनॉर्मल सेल्स बढ़ेंगी एबनॉर्मल अरेंजमेंट के अंदर, एक नॉर्मल अरेंजमेंट देखने को नहीं मिलता है, that is neoplasia. Neoplasia जो फीचर है इसके अंदर ये फॉलो करता है monoclonality, follow मोनोक्लोनलिटी आपको डायग्राम में दिख रहा होगा कि क्लोनलिटी, ये सेल नॉर्मल थी, ये सेल नॉर्मल थी, लेकिन बीच में एबनॉर्मल आ गई, फिर नॉर्मल, फिर बीच में एबनॉर्मल। तो जो एबनॉर्मल है वो अपने आप में एक ही प्रकार की सेल है, यानी विशेष प्रकार की, तो इसमें मोनोक्लोनलिटी पाई जाती है। एक सेल एबनॉर्मल होती है, अलग प्रकार की होती है, दूसरी सेल फिर होगी तो दूसरी शेप की होगी, तो मोनोक्लोनलिटी पाई जाती थी। लेकिन वहां पे आपको सेम सेल के क्लोन तैयार हो जाते थे। आपने हाइपरप्लेजिया देखा होगा तो इस तरह से सेम टाइप की सेल्स के क्लोन तैयार हो रहे थे, तो उसको आपने बोला था that is पॉलीक्लोनलिटी। तो आप लोगों को ये वर्ड समझ में आ गया होगा। नेक्स्ट आगे चल रहा हूं, इसके अंदर जो आपने देखा ये मैलिग्नेंट ट्यूमर के अंदर पाया जाता है, प्रेजेंट इन मैलिग्नेंट ट्यूमर, यानी मैलिग्नेंट ट्यूमर का ये फीचर माना जाता है नियोप्लेजिया। लेकिन हाइपरप्लेजिया बिनाइन ट्यूमर के अंदर पाया जाता है, ये ध्यान रखें। इसके अंदर ग्रोथ है वो स्टॉप नहीं होगी, स्टिमुलस को रिमूव करने के बाद भी ग्रोथ स्टॉप नहीं होगी, अनकंट्रोल ग्रोथ देखने को मिलती है, इसके अंदर अनकंट्रोल ग्रोथ देखने को मिलती है। तो आप लोगों को इनके डिफरेंस भी समझ में आ गए होंगे हाइपरप्लेजिया और नियोप्लेजिया को। इसके बाद नेक्स्ट मैं बात कर रहा हूँ, एक, एक वर्ड होता है जिसका मतलब होता है हाइपरट्रोफी। आपने सुना होगा हाइपरट्रोफी, हाइपरट्रोफी। हाइपरट्रोफी क्या होता है? तो हाइपरट्रोफी का मतलब होता है increase the size of cells, size of cell, किसी सेल का आफ्टर फुल डेवलपमेंट, किसी सेल का फुल डेवलपमेंट होने के बाद, फुली डेवलपमेंट होने के बाद उसके साइज के अंदर अगर इंक्रीजमेंट देखने को मिलता है तो इसको हाइपरट्रोफी के नाम से बोलते हैं। एक होता है एट्रोफी, एक वर्ड क्या होता है एट्रोफी। एट्रोफी का मतलब होता है decrease the size of cell, decrease the size of cell, किसी साइज का सेल्स का साइज घट जाना after full development of cell, after full development of cell, that is known as, that is known as atrophy. Atrophy में साइज कम हो जाता है, हाइपरट्रोफी में साइज बढ़ जाता है। इसके बाद आपने सुना होगा एक well differentiated cell, well differentiated, differentiated cell, well differentiated cell वो सेल होती है जिसका साइज, शेप, फीचर, फंक्शन ये प्री डिटरमाइन होते हैं। इट इज ए सेल, आप कह सकते हैं आप इसको इस तरह से बोल सकते हैं, these are the, these are the normal cell of body, normal cell of body, ये बॉडी की नॉर्मल सेल है, that function, that function, size, organisation, organisation are pre decided, are pre decided. ऐसी सेल्स को आप क्या बोलेंगे? वेल डिफरेंशिएटेड सेल के नाम से जानेंगे। इसके बाद एक वर्ड होता है मेटाप्लेजिया। भाई बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट वर्ड है मेटाप्लेजिया। इस मेटाप्लेजिया का मतलब ये होता है, देखो, conversion of one type of cell into another type of cell और tissue, that is known as metaplasia. आप इस तरह से समझ सकते हैं कि एक प्रकार की सेल है वो किसी दूसरी प्रकार की सेल में कन्वर्ट हो जाएं तो इसको मेटाप्लेजिया कहते हैं। कैसे होती है? जैसे आपने देखा होगा लगातार स्मोकिंग करने से जो म्यूकोसा की सेल है ओरल केविटी में वो दूसरी सेल्स के अंदर दूसरे टाइप के टिश्यू में कन्वर्ट हो जाती है, तो ये क्या कहलाता है? मेटाप्लेजिया कहलाता है, क्योंकि लगातार क्रोनिक स्टिमुलेशन मिलता रहता है उसको स्मोकिंग से और वो सेल्स चेंज हो जाती हैं, तो आप इसको कहेंगे, अ, मेटाप्लेजिया। डेफिनेशन मैं आपको दिख-, लिख देता हूँ, changing of, changing of one type of cells, one type of cells और tissue, one type of cell और tissue into another type of cell और टिश्यू। एग्जाम्पल अगर आप देखें मेटाप्लेजिया का, आप लोगों को एग्जाम्पल दे रहा हूं, तो आप कहेंगे chronic irritation of cigarette smoking, chronic irritation, chronic irritation of cigarette smoking, cigarette smoking cause ciliated, ciliated pseudo stratified epithelium, stratified epithelium to be replaced by, to be replace by stratified epithelium, stratified epithelium. यानी आप लोग कह सकते हैं क्रोनिक स्मोकिंग के कारण जब कोई मरीज लगातार स्मोकिंग करता है तो क्रोनिक इरिटेशन होता है सिगरेट स्मोकिंग से, जिसके कारण सीलिएटेड स्यूडो स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम थी वो किस में बदल गई, स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम में रिप्लेस हो गई, कन्वर्ट हो गई। एक टाइप का टिश्यू था दूसरे टाइप के टिश्यू में कन्वर्ट हो गया, मेटाप्लेजिया कहलाता है। इसके अलावा आप लोगों ने देखा होगा कि कई बार जो जीईआरडी होता है उस जीईआरडी के अंदर भी जो गैसो गैस्ट्रोइसोफेगियल रिफ्लेक्स डिजीज होती है उसके अंदर स्टोमच के कंटेंट बार बार इसोफेगस में आते हैं और स्टोमच जो इसोफेगस है उसकी म्यूकोसा को रिप्लेस कर देते हैं, जिसको बैरेट्स डिजीज के नाम से भी जाना जाता है। ये भी मेटाप्लेजिया का ही एग्जाम्पल माना जाता है। तो ये चीज़ भी आपको समझ में आ गई होगी, उसके अंदर भी सेल और टिश्यू कन्वर्ट हो जाते हैं। आप लोगों को नेक्स्ट डिफरेंट नेक्स्ट टर्मिनोलॉजी हम पढ़ रहे हैं, that is dysplasia. अगला वर्ड है आपका डिस्प्लेजिया। देखो डिस्प्लेजिया क्या होता है, मेटाप्लेजिया हो गया conversion of one type of cell to another type of cell. ऐसे ही क्वेश्चन आता है what is the meaning of metaplasia, आप लोग समझ जाएंगे कोई भी एग्जाम्पल देगा तो। डिस्प्लेजिया क्या होता है, आप कहेंगे कि किसी भी सेल, कोई भी सेल है, जैसे ये सेल है, इस सेल का साइज चेंज हो जाए, इस सेल का साइज चेंज हो जाए, इसकी शेप चेंज हो जाए, साइज चेंज हो जाए या फिर इसकी शेप चेंज हो जाए, तो ऐसी, और इसका फंक्शन चेंज हो जाए, तो ऐसी सेल्स को आप लोग क्या कहेंगे, डिस्प्लेजिया कहेंगे। यानी सेल के एक तो वेल डिफरेंशिएटेड सेल थी, उसके अंदर अल्ट्रेशन आ गई, सेल के अंदर क्या अल्ट्रेशन आए, साइज के अंदर, शेप के अंदर और फंक्शन और ऑर्गेनाइजेशन में चेंज आ गए, तो ऐसी कंडीशंस को आप डिस्प्लेजिया बोल सकते हैं। क्लियर है? मैं यहाँ पे लिख भी सकता हूँ an alteration in, an alteration in size, shape and organization of cell, that is known as dysplasia. इसके बाद हम नेक्स्ट पढ़ रहे हैं एनाप्लेजिया। एनाप्लेजिया क्या होता है, सेल के अंदर सीवियर डिस्प्लेजिया हो जाना, सेल के अंदर जो साइज, शेप और जो फंक्शन है उनमें बहुत ज़्यादा चेंजेज आ जाना, नॉर्मल और एबनॉर्मल के अंदर आप लोग डिफ्रेंशिएट ही ना कर पाना कि क्या नॉर्मल है और क्या एबनॉर्मल सेल है, तो ऐसी कंडीशन को एनाप्लेजिया बोला जाता है। यानी मैं कहूँगा severe dysplasia, severe dysplasia known as anaplasia, known as anaplasia.
और इसमें आप लोग कहेंगे that is the normal cell of body, the normal cell of body, the normal cell of body become poorly, become poorly differentiated cell, differentiated cell. Normal cell of body किसमें चेंज हो जाती है? पुअरली डिफरेंशिएटेड सेल्स के अंदर कन्वर्ट हो जाती है। ये चीज आप लोग समझे। इसके बाद एक वर्ड होता है जिसका मतलब है भाई कार्सिनोमा इन सिटू। यहाँ पे आप लोगों को बता रहा हूँ carcinoma in situ, carcinoma in situ, जिसको सी I S के नाम से भी जानते हैं आप, C I S, carcinoma in situ. एक चीज आप लोग ध्यान में रखें कि इसको प्री कैंसर कंडीशन भी बोलते हैं। इसको ऑल्सो नोन एज क्या बोलते हैं आप लोग? Pre cancer condition, pre cancer condition, यानी नाम से पता लग रहा होगा प्री कैंसर। कैंसर तो स्टार्ट तो हो चुका है, लेकिन कैंसर के अंदर कौन से सेलुलर चेंजेस स्टार्ट हो सक हो चुके हैं, सेलुलर चेंजेस हो गए हैं, लेकिन हिस्टोलॉजिकल चेंजेस अभी नहीं हुए हैं। Not histological change, histological change किसी सेल के अंदर सेलुलर चेंजेस स्टार्ट हो चुके हैं लेकिन हिस्टोलॉजिकल चेंजेस अभी भी स्टार्ट नहीं हुए हैं, ऐसी कंडीशन को हम कार्सिनोमा इन सिटू बोलते हैं। यानी कैंसर होने के जस्ट पहले वाली स्टेज को क्या बोला जाता है? कार्सिनोमा इन सिटू। और कार्सिनोमा इन सिटू का मतलब आपको कैंसर आ रहा है, कैंसर से पहले वाली स्टेज, तो कैंसर का मतलब ये होता है सीए, और सीए का मतलब ये होता है मैलिग्नेंट कैंसर। तो एक चीज और आप लोग समझे यहाँ पे जो ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज है वो ये है कि कोई भी कैंसर सेल है, जैसे ये कैंसर सेल है, मान लीजिए ये कैंसर सेल है, इस कैंसर सेल के चारों ओर एक बेसमेंट मेम्ब्रेन पाई जाती है। ये क्या है? Basement membrane. इसके अंदर बेसमेंट जो मेम्ब्रेन है ये इंटैक्ट रहती है। जब तक आपकी कार्सिनोमा इन सिटू है उसके अंदर जो बेसमेंट मेम्ब्रेन है वो कैसी है? अब इस सेल के अंदर हिस्टोलॉजिकल चेंजेस नहीं हुए, सेलुलर चेंजेस स्टार्ट हो गए हैं, लेकिन साथ में बेसमेंट मेम्ब्रेन इसकी क्या है? इंटैक्ट है। तो जब तक बेसमेंट मेम्ब्रेन इंटैक्ट रहेगी तब तक इस कैंसर का इन्वेजन पॉसिबल नहीं है। ये एक जगह से दूसरी जगह पे नहीं फैलेगी, क्योंकि कोई भी कैंसर अगर होगी तो पहले बेसमेंट मेम्ब्रेन टूटेगी, फिर वो लोकल सराउंडिंग टिश्यू है उनमें इन्वेड करेगी, फिर उसके बाद एक दिन अदर ऑर्गन्स में जाएगी, फिर एक दिन और दूरस्थ ऑर्गन में जाएगी। तो ऐसे कैंसर एक जगह से दूसरी जगह पे फैलती है। पहले लोकल इन्वेजन होता है, फिर उसका रीजनल स्प्रेड होता है, फिर उसका डिस्टेंट मेटास्टेसिस हो जाता है।
लेकिन जब तक बेसमेंट मेम्ब्रेन रप्चर नहीं होती है तब तक उसका मेटास्टेसिस नहीं हो सकता है, यानी carcinoma in situ, carcinoma in situ ही बनी रहती है। और जैसे ही रप्चर हो गई, बेसमेंट मेम्ब्रेन रप्चर हो गई, तो कार्सिनोमा इन सिटू आपकी किस में बदल जाती है, कैंसर के अंदर बदल जाती है। तो ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखें। मैं यहाँ पे नोट लगा के लिख देता हूँ इस चीज़ को जो मैंने समझाया है कि अगर बेसमेंट मेम्ब्रेन, बेसमेंट मेम्ब्रेन देखो ये बेसमेंट मेम्ब्रेन अगर इंटैक्ट है तो ऐसी कंडीशन में आप लोग क्या कहेंगे, नो इन्वेजन, कोई इन्वेजन नहीं होगा क्योंकि जेनेटिक मटेरियल बाहर नहीं आएगा, यानी नो इन्वेजन और नो मेटास्टेसिस। बात समझ में आ गई होगी। और मेटास्टेसिस नहीं होगा तो आप कह सकते हैं कंडीशन क्यूरेबल। ये कंडीशन भी कैसी है, क्यूरेबल है, इसको ठीक किया जा सकता है। लेकिन अगर बेसमेंट मेम्ब्रेन रप्चर हो गई, एक कंडीशन तो ये थी आप लोगों की कि बेसमेंट मेम्ब्रेन रप्चर ना हो, है ना, इंटैक्ट रहे, तब तो ये कंडीशन क्यूरेबल रहेगी, कार्सिनोमा इन सीटू कैंसर में नहीं बदलेगा। लेकिन दूसरी कंडीशन बता रहा हूं, if basement membrane rupture, अगर आपकी बेसमेंट मेम्ब्रेन है वो रप्चर हो गई, इंटैक्ट नहीं रही, तो ऐसी कंडीशन में क्या देखने को मिलेगा आपको, इन्वेजन देखने को मिलेगा, है ना, इन्वेजन देखने को मिलेगा। और इन्वेजन का मतलब है मेटास्टेसिस भी देखने को मिलेगा, मेटास्टेसिस और इन्वेजन होगा। अब इस कंडीशन में आप लोग कहेंगे जो कार्सिनोमा इन सीटू है वो किस में बदल जाएगा, कार्सिनोमा में। मैं कहूंगा carcinoma in situ change into, या कन्वर्ट लिख दूं तो ज़्यादा अच्छा है, कन्वर्ट इनटू कार्सिनोमा, कार्सिनोमा के अंदर बदल जाता है। कार्सिनोमा इन सीटू किस में कन्वर्ट हो जाता है, कार्सिनोमा में, जब बेसमेंट मेम्ब्रेन रप्चर हो जाती है। अब इसको ट्रीट करना, क्योर करना बहुत मुश्किल हो जाएगा क्योंकि अब मेटास्टेसिस होने लग गया। मोस्ट कॉमन साइट जो है कार्सिनोमा इन सीटू की, वो आपकी सर्विक्स के अंदर देखने को मिलती है। कहाँ पे देखने को मिलती है, सर्विक्स के अंदर, कार्सिनोमा इन सीटू। अब आप लोग नेक्स्ट देखें, इसके बाद है एक कंडीशन और आपने देखी होगी कि एग्जाम्पल की अगर बात करूं कार्सिनोमा इन सीटू, जैसे एग्जाम्पल की अगर हम बात करें तो क्रोनिक स्मोक के कारण, क्रोनिक स्मोकिंग के कारण, क्रोनिक स्मोकिंग के कारण क्या होता है, carcinoma in situ in lungs हो सकता है, carcinoma in situ in lungs. सही बात है ना भाई। कार्सिनोमा इन सीटू, अगर आप लगातार लंबे समय तक स्मोकिंग करते हैं क्रोनिक, तो आपके लंग्स के सेल्स के अंदर चेंजेस स्टार्ट हो जाएंगे और इसी को carcinoma in situ of lungs कहेंगे। अगर आप टोबैको, क्रोनिक टोबैको लेंगे, अगर आप क्रोनिक टोबैको लेंगे तो ऐसी कंडीशन में कार्सिनोमा इन सिटू कहाँ हो सकता है? ओरल केविटी में, ओरल केविटी में। यानी जैसे आप रिस्क फैक्टर के कांटेक्ट में हो रहे हैं वैसे ही उस एरिया की सेल्स के अंदर चेंजेस करने लग जाती है और वो चेंजेस एक दिन कार्सिनोमा इन सिटू कैंसर में भी बदल सकता है। ये चीज़ आप लोग ध्यान में रखेंगे। तो आपको I hope समझ में आ गया होगा ये डिफरेंस। इसके बाद आपको एक वर्ड बता रहा हूं, that is metaplasia. Metaplasia, इस मेटाप्लेजिया का मतलब भाई ये होता है, आपको बताया था वन टाइप ऑफ सेल्स, एक टाइप के सेल्स हैं वो किस में कन्वर्ट हो गए, अनदर टाइप ऑफ सेल्स के अंदर। अच्छा, ये अनदर टाइप ऑफ सेल ये मैं आप लोगों को बता चुका हूँ मेटाप्लेजिया। मुझे आप, आप लोगों से बचा, बताना था, इसके एग्जाम्पल और बता दूं, अगर आपको ना समझ में आए हो तो एक एग्जाम्पल और ले लो। जैसे आपने देखा होगा एक लोअर इसोफेगस, लोअर इसोफेगस के अंदर मैंने आप लोगों को अभी थोड़ी देर पहले भी बताया था, लोअर इसोफेगस के अंदर एक डिजीज होती है जिसको आप लोग बोलते हैं जीईआरडी। क्या हो जाता है? GERD, gastro oesophageal reflux disease, जिसकी वजह से एचसीएल इसोफेगस में आने लग जाता है और उसकी वजह से जो स्ट्रेटिफाइड, स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम होती है इसोफेगस की, इसोफेगस की, ये किस में कन्वर्ट हो जाती है? ये आपकी columnar stratified, columnar, columnar stratified epithelium में बदल जाती है और इसी को आप लोग क्या बोलते हैं? बैरेट्स इसोफेगस। इसी को आप बोलते हैं बैरेट्स इसोफेगस। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसोफेगस। तो ऐसी कंडीशन में आप, आपसे क्वेश्चन पूछेगा बैरेट्स इसोफेगस किसको इंडिकेट करता है, मेटाप्लेजिया, हाइपरप्लेजिया, मेटास्टेसिस, एनाप्लेजिया। तो आप कहेंगे मेटाप्लेजिया को, अ, डिफाइन कर रहा है बैरेट्स इसोफेगस, क्योंकि इसके अंदर एक टाइप की जो सेल्स है वो दूसरे टाइप की सेल्स के अंदर कन्वर्ट हो रही है। स्ट्रेटिफाइड स्क्वेमस एपिथेलियम थी इसोफेगस की, वो कोलुमनर स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम में बदल गई और एक सेल दूसरी सेल में बदलना मेटाप्लेजिया कहलाता है। इसके अलावा लंग्स के अंदर आपने देखा होगा जो सिलिएटेड कोलुमनर स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम है वो स्मोकिंग के कारण स्क्वेमस स्ट्रेटिफाइड एपिथेलियम में बदल जाती है। तो ये भी आपका बैरेट्स इसोफे सॉरी मेटाप्लेजिया का आपका एग्जाम्पल है। इस तरह से आपने देखा। इसके बाद नेक्स्ट मैं टर्म ले रहा हूं इन्वेजन। आपकी टर्मिनोलॉजी कुछ हद तक आपकी टर्मिनोलॉजी फिनिश हो गई है। इसके बाद यानी पार्ट वन के अंदर हमने इंट्रोडक्शन में इतनी चीज़ें आप लोगों से डिस्कस की है। इंट्रोडक्शन के अगले पार्ट में हम कुछ और चीज़ों के बारे में डिस्कस करेंगे। तब तक के लिए आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much.